Welcome movie lovers के लिए एक बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है, क्योंकि welcome वन और welcome to की भारी सक्सेस के बाद इस मूवी के डायरेक्टर welcome के तीसरे पार्ट यानी कि welcome To The Jungle लेकर आ रहे हैं और इस मूवी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुकी है, जो कि मूवी अनाउंसमेंट का एक बहुत ही डिफरेंट तरीका है, क्योंकि आज तक ऐसी अनाउंसमेंट देखने में नहीं आई है। और अभी सिक्वल सिक्वल वाली जबरदस्त रेस चल रही है और सिक्वल वाली मूवी ट्रेंडिंग में भी है। Welcome वन एक क्लासिकल कॉमेडी मूवी थी जिसे बच्चे, बूढ़े और जवान तीनों जनरेशन के लोग पसंद करते हैं और अब पुरानी यादें फिर से ताजा करने का वक्त आ गया है। Welcome वन और welcome to में हमें लिमिटेड कैरेक्टर देखने को मिले थे, लेकिन welcome 3 की जो कास्ट दिखाई गई है उसे देखकर ऐसा लगता है कि जैसे तीन चार मूवी के कैरेक्टर एक साथ खड़े कर दिए गए हो, जैसे कि हेरा फेरी से अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी और परेश रावल, गोलमाल से तुषार कपूर, श्रेयस तलपड़े, जॉनी लीवर और वसूली भाई, कपिल शर्मा से कृष्णा और किकू शारदा, मुन्ना भाई एमबीबीएस से संजय दत्त और अरशद वारसी, और साथ में ही कॉमेडी किंग राजपाल यादव और फेमस सिंगर दिलेर मेहंदी और मिक्का पाजी भी हमें इस मूवी में देखने को मिलेंगे। फीमेल कैरेक्टर की बात करें तो लारा दत्ता, रवीना टंडन, जैकलिन और दिशा पटनी भी हमें इस मूवी में नजर आएंगे। इतनी लंबी चौड़ी स्टार कास्ट और हर एक जनरेशन के एक्टर को इस फिल्म के साथ जोड़ा गया है। ये देख के ऐसा जरूर लगता है कि ये मूवी कुछ ना कुछ धमाल जरूर करेगी। अभी अभी थोड़े टाइम पहले हेरा फेरी 3 का भी अनाउंसमेंट हुआ था, जिसे देखकर लोग पागल हो गए थे। और अब welcome जो कि वो सिनेमा है जिसे लोग आज भी देखना पसंद करते हैं, तो सोचो कि जब इस मूवी का तीसरा पार्ट रिलीज होगा तब कितनी ऑडियंस इस मूवी को थिएटर में देखने के लिए टूट पड़ेगी। अब स्टार कास्ट ही इतनी बड़ी और जबरदस्त है, इसीलिए आप इस मूवी को खुद से दूर नहीं कर पाएंगे। Welcome जैसी कॉमेडी मूवी पूरी तरह से अपनी राइटिंग और डायलॉग पर डिपेंड करती है, इसीलिए इस मूवी की स्टोरी और डायलॉग बहुत ही फनी होने चाहिए। इस अनाउंसमेंट वीडियो को देखकर बहुत से लोग थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट हो चुके हैं, क्योंकि इस अनाउंसमेंट वीडियो में पहले वाली ओरिजिनल स्टार कास्ट के मजनू भाई और उदय शेट्टी नहीं दिखाई गए हैं। और अगर ये लोग welcome की ओरिजिनल स्टार कास्ट को साथ में लेकर आते तो बहुत अच्छा होता, लेकिन अगर स्टोरी और डायलॉग जबरदस्त निकले तो ये बात भी पक्की है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर धमाका कर देगी। कोई एक्सेप्ट करे या ना करे, लेकिन अगर कॉमेडी की बात आए तो अक्षय कुमार का नाम सबसे टॉप पर आता है। और अब देखना यह है कि हकीकत में ये मूवी क्या कमाल करती है। ये मूवी रिलीज होगी 20 दिसंबर 2024 को, यानी कि एक साल से भी ज्यादा टाइम बाकी है। तो दोस्तों आपको ये Announcement Teaser कैसा लगा ये बात हमें कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए मिलते हैं हम हमारे अगले वीडियो में।